आज हम लोग समझेंगे कि WordPress को कैसे यूज़ करना है फॉर beginners. हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैंने ब्लॉगिंग, WordPress, hosting से रिलेटेड काफ़ी वीडियोस बनाए हैं। आज हम लोग बात करने वाले हैं WordPress tutorial के बारे में। WordPress क्या होता है, कैसे इसको यूज़ करना रहता है। beginners के लिए WordPress को आसान भाषा में मैं समझाऊंगा, ईजी करके जो जो उसमें इंपॉर्टेंट टर्म्स है, जो इंपॉर्टेंट फीचर्स है, उन सब के बारे में हम लोग बात करेंगे। The idea is कि मैं मैं यहाँ पर आपको ट्वेंटी परसेंट नॉलेज दे दूँ ताकि जो एट्टी परसेंट चीज़ें हैं वो आप लोग सीख जाओ सिर्फ ट्वेंटी परसेंट नॉलेज में। वो इस वीडियो का यहाँ पर मेन मोटिव होने वाला है। और जो नॉलेज आपको मिलेगा उसके बेसिस पे दिन आगे चल के आप लोग खुद अपने खुद के WordPress ब्लॉग्स बना सकते हो, वेबसाइट्स बना सकते हो, ईजीली बना सकते हो, थोड़ा एडवांस पे जा सकते हो अगर आपके यहाँ पे बेसिक्स क्लियर हो जाए। तो वो जो बेसिक्स है एकदम जो बेस लेवल के रहते हैं वो मैं यहाँ पे क्लियर करने की कोशिश करूँगा एकदम सिंपल लैंग्वेज में, प्लस प्रैक्टिकल दिखा के भी। सो वीडियो के पर्पस को अगर मैं यहाँ पे सम अप करूँ तो WordPress के बेसिक टर्म्स आपको समझ में आ जाए, WordPress बेसिक कैसे यूज़ करना है वो आपको समझ में आ जाए, एक आप लोग अपना सिंपल सा ब्लॉग या website बना पाओ, Domain और hosting कनेक्ट कर पाओ उससे, और जो WordPress बेसिक्स आप लोग सीखो वो आपको रेडी कर ले एडवांस WordPress ब्लॉग्स और वेबसाइट्स बनाने के लिए। ना इससे पहले मैं आगे बढ़ूँ, दो कॉमन टर्म्स यहाँ पे रहते हैं, WordPress डॉट कॉम और WordPress .org। अब इन दोनों में क्या डिफरेंस है उसके लिए मैं डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूँ, आपको आई बटन पे मिल जाएगा। इन शॉर्ट डॉट कॉम में मैनेज्ड hosting रहती है, .org में सेल्फ होस्टेड hosting रहती है, मतलब आपको hosting और Domain खुद से मैनेज करना पड़ता है .org में। और मेजरली जो भी WordPress ब्लॉगर्स है और जो भी एडवांस ब्लॉगर्स है वो यहाँ पर .org का ही यूज़ करते हैं, और आज के इस वीडियो में भी हम लोग .org ही यूज़ करने वाले हैं। अब WordPress पे जाने से पहले यहाँ पर दो और चीज़ें आती है, वो होता है Domain नेम और hosting. अब ये दोनों क्या है उसके लिए मैं ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना चुका हूँ जहाँ पे मैंने बेसिक्स इसके पूरे क्लियर करके रखे हैं। इन शॉर्ट अगर बताऊँ तो Domain नेम में आप लोगों का रहता है website का नाम, आपकी website का नाम क्या रहेगा, जैसे Kripesh Adwani डॉट कॉम मेरे ब्लॉग का नाम है, Kripesh dot com, Kripesh Advani dot com, Kripesh dot in, ये सारे वेबसाइट्स के नाम हो गए, तो वो Domain नेम में आ जाता है। Then hosting means आपकी website यहाँ पे कहाँ पे रहेगी। It's basically कि आप लोग ऑनलाइन एक ज़मीन खरीद रहे हो तो ज़मीन आपको कहाँ खरीदनी है वो रहती है web hosting. डिटेल्ड वीडियो जाके देख सकते हो, आपको आई बटन पे मिल जाएगा, वहाँ पे मैंने सारे इसके कॉन्सेप्ट्स को क्लियर किया है। तो Domain और hosting के बाद हमारा यहाँ पे WordPress इंस्टॉल होगा। तो सबसे पहले हम लोग हमारा Domain और hosting को परचेज कर लेते हैं। आज की जो हमारी WordPress website रहेगी वो रहेगी Hostinger के ऊपर। Hostinger इस वीडियो के स्पॉन्सर भी है, तो हम लोग यहाँ पे उसको परचेज करेंगे, इंस्टॉल करेंगे, Domain नेम खरीदेंगे, WordPress इंस्टॉल करेंगे, सारी website अपनी पूरी Hostinger के ऊपर ही बनाएंगे आज के इस वीडियो के लिए। तो पहले हम लोग चले आते हैं Hostinger पर। उसके लिए आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक का यूज़ कर सकते हो, go dot Kripesh Advani dot com slash Hostinger. इससे क्या फ़ायदा होगा वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। जब आप लोग मेरे लिंक के थ्रू परचेस करोगे तो Hostinger Training Program भी मैंने बनाया है, जहाँ पर आपको हिंदी tutorial वीडियोस मिल जाएंगे कि Hostinger को यूज़ कैसे करना है। तो अभी यहाँ से हम लोग परचेस कर लेंगे, गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर लेंगे।
And then best web hosting, ठीक है, सिलेक्ट कर लेते हैं। देन यहाँ पे तीन चार प्लान्स आ रहे हैं, जितने ज़्यादा महीने का लोगे उतना ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। और यहाँ पे रिफंड भी मिल जाएगा तीस दिन का, तो मैक्सिमम ले सकते हो। अगर नहीं पसंद आए तो थर्टी डेज़ के अंदर यू कैन रिफंड इट. फिलहाल यहाँ पर मैं ट्वेल्व मंथ्स के लिए लूँगा क्योंकि मुझे रिफंड अभी करना ही है, तो मैं यहाँ पे ट्वेल्व मंथ्स का ले लूँगा। यहाँ पर मैं अपना ईमेल डाल दूँगा and then credit card, UPI payment के सारे मेथड्स ऑप्शंस यहाँ पर अवेलेबल हैं। यूपीआई से करो ज़्यादा अच्छा रहेगा for most of the users. मैं यहाँ पे क्रेडिट कार्ड कर रहा हूँ क्योंकि मुझे वापस से रिफंड लेना ही है, तो credit card is the best option for me. और यहाँ पर आपको डिस्काउंट कूपन कोड भी मिल जाएगा, आपको यहाँ पर एंटर कर देना है KRIPESH, तो you can get extra off. ठीक है, तो यहाँ पर अब मेरा जो टोटल प्राइस हो गया वो हो गया three thousand rupees for twelve months. तो यहाँ पर मैं अपनी कार्ड डिटेल्स डाल दी है, नाम डाल दिया है, नंबर, एक्सपायरी डेट और C V C code. Pay now पे क्लिक करते हैं। तो अब यहाँ पर ये मुझे बोल रहा है कि आप अपना पासवर्ड बनाओ, मैंने यहाँ पे पासवर्ड डाल दिया। Let's click on confirm. ठीक है, password start now, okay, working for myself. ठीक है, स्किप कर देते हैं फिलहाल हम लोग इसको। प्लेटफॉर्म अभी मैं यहाँ से पूरा स्किप कर देता हूँ और क्लेम अ फ्री डोमेन, इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। Let's take a domain name for our website. So जो डोमेन नेम लिया है वो है मैंने K P W P test dot com, देखते हैं अवेलेबल है कि नहीं है। Okay, it is available for free. Let's click on continue. Server मैं यहाँ पे इंडिया का सिलेक्ट करूँगा क्योंकि मैं इंडिया में हूँ, मेरी ऑडियंस इंडिया से आएगी। जहाँ पर भी आपकी लोकेशन रहे, जहाँ पर भी आपकी ट्रैफिक आने वाली हो जिस भी लोकेशन से, वहाँ का सर्वर सिलेक्ट कर लो। बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शंस है। अगर जैसे आपकी ट्रैफिक आ रही है यूएस से तो यूएस का करो, अगर यूरोप से आ रही है तो यूरोप का करो। मेरी इंडिया से आ रही है तो मैं यहाँ पर एशिया इंडिया का सिलेक्ट कर लूँगा। क्लिक ऑन चेंज। ठीक है, ये आपको अपनी कुछ डिटेल्स डालने को बोलेगा। Let's quickly enter this. ठीक है, website बन गई है, व्यू website पे क्लिक करते हैं। तो अभी यहाँ पर हमने डोमेन और होस्टिंग को परचेज कर लिया है। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे करेंगे WordPress को इंस्टॉल। इसके लिए मैं जाऊँगा यहाँ नीचे, आपको जाना है website पे, WordPress पे जाना है, डिटेक्ट WordPress नहीं, इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे हम लोग। अब यहाँ पर आपको टाइटल दे देना है अपनी WordPress website का, तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ के पी डेमो डब्ल्यू पी और आपका यूज़र नेम और एक एडमिन पासवर्ड हम लोग यहाँ पे सेट कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको ये पैनल मिल जाएगा, लेट्स गो टू डैशबोर्ड। अब यहाँ पर फिर से हम लोग डैशबोर्ड पे चले जाएंगे तो ये पैनल आपके पास वापस आ जाएगा, एडिट website. तो अभी हमने यहाँ पे डोमेन होस्टिंग को परचेज करके WordPress को इंस्टॉल कर दिया है, उस पर लॉगिन कर दिया है। अब बहुत बार यहाँ पर होस्टिंग कंपनीज अपनी खुद के कुछ प्लगइन्स वगैरह डाल देती हैं, कुछ एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटी डाल दी है, तो मैं यहाँ पर इसमें से सब रिमूव कर दूंगा एट प्रेजेंट। अभी अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो भी कोई बात नहीं, अभी बस मुझे फॉलो करो। हम लोग जाएंगे यहाँ प्लगइन्स पे, इंस्टॉल प्लगइन्स में मैं जाऊँगा और यहाँ पर आपको अगर कुछ दिख रहा है जो कि एक्टिवेटेड है तो उसको हमें डीएक्टिवेट कर देना है। मैं all in one S E O deactivate, तो मैंने सबको डीएक्टिवेट कर दिया है सिवाय लाइट स्पीड कैशे को छोड़ के। अगर ये आपको दिख रहा है तो ठीक है, नहीं दिख रहा है तो कोई बात नहीं। ना इससे पहले मैं आगे कंटिन्यू करूँ, दो चीज़ें यहाँ पर आपको पता होनी चाहिए WordPress से रिलेटेड, वो है थीम्स और प्लगइन्स। थीम्स क्या होती है? थीम्स होती है आपके WordPress की स्टाइल, डिज़ाइनिंग, जो भी स्टाइल्स रहेगी आपकी WordPress की, ब्लॉग लेआउट कैसा दिखना चाहिए, किस कलर में रहना चाहिए, किस किस तरह के आपके फॉन्ट्स होने चाहिए, वो सब डिसाइड होता है यहाँ पे थीम से। कैसा हेडर रहना चाहिए, कैसा फुटर रहना चाहिए, कस्टमाइजेशन के जो भी ऑप्शंस रहते हैं, फीचर इमेज का साइज़ क्या होना चाहिए, फीचर इमेज मतलब इमेज का साइज़ क्या होना चाहिए, मेन्यू कैसा दिखना चाहिए, नीचे का फुटर बार कैसा दिखना चाहिए, साइड बार कैसा दिखना चाहिए, फॉन्ट्स, कलर्स, ये सब यहाँ पे थीम से डिसाइड होता है। देन सेकेंड आता है हमारे पास प्लगइन्स। प्लगइन्स में क्या होता है कि आपकी जो website की फंक्शनैलिटी है वो और यहाँ पर बढ़ जाती है। जैसे मुझे मान लो ऐड करना है शेयर का बटन, मैं चाहता हूँ कि मेरी ब्लॉग को कोई भी यहाँ पे शेयर कर पाए, तो मैं एक प्लगइन यूज़ करूँगा जो कि वो शेयर की फंक्शनैलिटी वहाँ पर ऐड कर देगा। या मुझे ई कॉमर्स की फंक्शनैलिटी चाहिए, या मुझे चाहिए कि लोग रिव्यूज़ छोड़ पाए, तो इन सब के प्लगइन्स अवेलेबल हैं। प्लगइन से जो भी आपकी website की फंक्शनैलिटी है वो इंक्रीज़ हो जाती है। तो बेसिकली WordPress से आप लोग कुछ भी चीज़ें कर सकते हो, किस तरह से भी स्टार्ट कर सकते हो, एंड प्रोडक्ट आपका कुछ भी बना सकते हो। यहाँ पे ई कॉमर्स बना सकते हो, सिंपल सा लैंडिंग पेज बना सकते हो, डिजिटल स्टोर बना सकते हो, पॉडकास्ट के लिए कुछ बना सकते हो। You can do anything. L M S systems भी बन सकते हैं। लेकिन अब इसका ये मतलब नहीं है कि हम ढेरों प्लगइन यहाँ पे इंस्टॉल कर दें। जितने प्लगइन आप लोग इंस्टॉल करोगे आपकी website का ओवरहेड उतना बढ़ जाएगा और जो स्पीड है वो इम्पैक्ट होगी, जो आपकी website की लोडिंग स्पीड है वो बढ़ जाएगी, तो आपकी website यहाँ पर स्लो हो जाएगी। तो हमें हमारी website को मिनिमम रखना है, मिनिमम थीम्स का यूज़ करेंगे, मिनिमम प्लगइन्स का यूज़ करेंगे, मिनिमम स्टाइलिंग करेंगे कि मॉडर्न भी दिखे लेकिन स्पीड भी अच्छी होनी चाहिए। ज़्यादा प्लगइन्स डाल दोगे तो स्पीड भी आपकी website की यहाँ पर स्लो हो जाएगी। अब मैं यहाँ पर आपको ओवरव्यू दे देता हूँ। लेफ्ट में यहाँ पर आपको सारे कंट्रोल्स मिल जाएंगे, जिससे भी ये कंट्रोल होगा, जहाँ से आप लोग अपनी नई पोस्ट क्रिएट करोगे, नई थीम्स जहाँ से आप लोग डालोगे, प्लगइन्स को मैनेज करोगे, जो भी सेटिंग्स वगैरह रहेगी वो यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड से दिखेगी। राइट साइड पे जो भी उसका डेटा है वो यहाँ पर आपको राइट साइड पे दिखा। फॉर एग्जांपल मैंने पोस्ट सेलेक्ट किया तो यहाँ पे मुझे राइट साइड पे दिख रहा है। अपीयरेंस पे जाऊँगा, थीम्स पे जाऊँगा तो यहाँ पर आपको राइट साइड पे दिखेगा। नाउ इससे पहले यहाँ पर मैं और चीज़ें एक्सप्लेन करूँ, हम लोग एक थीम को इंस्टॉल कर लेते हैं ताकि और इजीली समझ में आ जाए। मैं स्क्रैच से भी समझा दूंगा, लेकिन अच्छे से अगर समझना है तो हम लोग प्रैक्टिकली यहाँ पे एक थीम को इंस्टॉल करते हैं। ऐड न्यू करता हूँ मैं। उसके बाद जिस थीम का हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे वो रहेगी Kadence, K A D N C E, ठीक है। तो ये ब्लू कलर की थीम है, ये आपको दिख रही होगी। इस पर मैं इंस्टॉल पे क्लिक कर दूंगा। Kadence is one of my favourite themes. मेरा एक कोर्स है लाइटनिंग ब्लॉग्स करके, जहाँ पे मैंने बताया है कि ब्लॉग कैसे बनाना है स्क्रैच से लेकर के अच्छा ब्लॉग जिसकी स्पीड भी अच्छी हो, सिक्योरिटी भी अच्छी हो। तो उसमें जो मैंने यहाँ पर यूज़ की थीम वो एक केडेंस, वहाँ पे फ्री थीम्स और फ्री प्लगइन्स का यूज़ किया है। वहाँ पर भी मैंने केडेंस का ही यूज़ किया है फॉर फ्री। तो ये फ्री में काफ़ी अच्छी थीम है। उस कोर्स का लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। ये वीडियो कंप्लीट करने के बाद आप वो वाला कोर्स जाके देख सकते हो इफ़ यू वांट. इसके बाद हम लोग यहाँ पे क्लिक कर देंगे एक्टिवेट के ऊपर। अब यहाँ पर हमारी थीम एक्टिवेट हो चुकी है। ये स्टार्टर टेम्पलेट्स इंस्टॉल करने को बोल रहा है, लेकिन अभी हम लोग नहीं करेंगे। स्टार्टर टेम्पलेट्स क्या होता है वो मैं आपको आगे चल के समझाऊंगा। अभी सिर्फ यहाँ पर हम लोग हमारी website को विजिट करके देखते हैं। तो ये है सिंपल सी अभी हमारी website. वापस जाएंगे ऊपर, यहाँ पे डैशबोर्ड पे क्लिक करोगे तो आप लोग इधर आ जाओगे। अब हम लोग देखें कि ब्लॉग पोस्ट को कैसे क्रिएट करना है। ब्लॉग पोस्ट क्रिएट करना एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस रहता है। अगर आपको ब्लॉग्स बनाने हैं, फॉर एग्जाम्पल ये एक website है, जो मेरे कोर्स की website जो एंड प्रोडक्ट था वो यही था। तो जैसे ये एक ब्लॉग है, तो अब ये कैसे बनाना है, ये कैसे लिखना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको अपने डैशबोर्ड पे जाना है, यहाँ पे पोस्ट पे चले जाना है एंड then all post पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर जितनी भी आपकी पोस्ट रहेगी वो दिख जाएगी। एट प्रेजेंट यहाँ पर एक डेमो पोस्ट दिखेगी आपको। Let's go to a website. यहाँ पे जाके विजिट साइट में अगर करूँगा तो आप लोग अपनी website पे पहुँच जाओगे। तो ये एक डेमो पोस्ट मुझे दिख रही है हेलो वर्ल्ड के नाम से। यहाँ पर हम लोग एक नई पोस्ट को क्रिएट करते हैं, उसके लिए आपको जाना है ऐड न्यू पर। ठीक है, ये ब्लॉक एडिटर आ गया है। इसको क्या है ये मैं अभी आपको आगे एक्सप्लेन करता हूँ। तो यहाँ पर आपकी पोस्ट का टाइटल आ जाएगा। इस एग्जाम्पल के लिए मैं ले लेता हूँ ये वाला, इसको हम लोग कॉपी कर लेते हैं, then add new पे जाता हूँ मैं। ये हमारा टाइटल आ गया एंड then यहाँ पर आपका डिस्क्रिप्शन आ जाएगा जो भी आपको लिखना है। फॉर एग्जांपल ये कुछ बेसिक चीज़ें ये मैं डाल देता हूँ। ठीक है, लेट्स क्लिक एंटर, और नीचे आ जाते हैं और कुछ चीज़ें डाल देते हैं। ये हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर आपको डाल देना है। अब जो भी आप लोग चीज़ें करोगे उसको अगर आपको एडिट करना है तो एक तो यहाँ पर आपको ऊपर उसका बार मिल जाएगा। जैसे अगर मुझे इसको बोल्ड करना है, बोल्ड के लिए यहाँ पे मिल जाएगा, इटैलिक के लिए भी यहाँ पे मिल जाएगा। मुझे लिंक डालना है यहाँ पर तो उसके लिए भी मिल जाएगा। सेकंड, राइट हैंड साइड पे आपको कुछ एक्स्ट्रा कंट्रोल्स भी मिल जाएंगे। जैसे अगर बैकग्राउंड सेट करना है, background I can do it, मुझे कैसा बैकग्राउंड चाहिए। देन टेक्स्ट का कलर क्या रहेगा वो भी मैं यहाँ से सेट कर सकता हूँ। तो जो भी आप लोग एलिमेंट सेलेक्ट करोगे, ये जैसे ये एक एलिमेंट हो गया, इसको ब्लॉक कहते हैं, दिस इज़ अ ब्लॉक. जो भी आप लोग ब्लॉक सेलेक्ट करोगे उसका जो भी कंट्रोल्स हैं वो यहाँ तो उसके ऊपर आएंगे कुछ बेसिक कंट्रोल्स, और जो एक्स्ट्रा कंट्रोल्स है वो आपको राइट हैंड साइड पे दिख जाएंगे। जैसे ये जो है ये एक पैराग्राफ ब्लॉक कहलाता है। ऐसे ही यहाँ पे बहुत सारे ब्लॉक्स होते हैं। जैसे मैं यहाँ पे प्लस पे क्लिक करूँगा, यहाँ पर आपको बहुत सारे ब्लॉक्स दिख जाएंगे। ब्राउज ऑल पे हम लोग क्लिक करते हैं तो हेडिंग ब्लॉक होता है। हेडिंग आपको अगर डालनी है, लिस्ट डालनी है तो ये लिस्ट ब्लॉक हो गया। यहाँ पे लिस्ट पे मैं क्लिक कर देता हूँ तो item one, item two, item three, this is a list block. Again यहाँ पर इसमें जो कंट्रोल्स है वो आपको ऊपर देखने को मिल जाएंगे, प्लस राइट हैंड कॉलम में भी देखने को मिल जाएंगे। अब ये जो ब्लॉक्स हैं बाय डिफॉल्ट आते हैं, but if you need more blocks तो वो आप लोग एक प्लगइन इंस्टॉल करके भी ले सकते हो। अब मान लो मुझे अगर यहाँ पे इमेज डालनी है तो मैं वापस यहाँ कहीं पर भी क्लिक कर दूँगा। मान लो मुझे इधर डालना है, मैं जाऊँगा ऐड ब्लॉक पे, यहाँ से मैं इमेज पे चला जाऊँगा, इमेज पे अपलोड कर देंगे हम लोग सोलो ट्रैवल, ठीक है, इसको क्लिक कर देते हैं। ये आ गई मेरी यहाँ पर इमेज। इमेज में मैं जो भी सेटिंग्स मुझे करनी है वो राइट हैंड कॉलम पे मिल जाएगी, और ऑल टेक्स्ट वगैरह भी यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती हैं। थोड़ा बहुत एसईओ भी अब आपको सीखना पड़ेगा अगर आप लोग ब्लॉगिंग कर रहे हो तो। फिलहाल के लिए मैं सिर्फ आपको यहाँ पे बेसिक समझा रहा हूँ ताकि आप लोग एडवांस लेवल पे जा पाओ। तो इमेजेस ऐड करना हमने सीख लिया, हमने पैराग्राफ सीख लिया, हमने लिस्ट बॉक्स सीख लिया। हेडिंग के लिए भी आपको यहाँ पे जाना है, फिर हेडिंग पे क्लिक कर देना है। हेडिंग बहुत सारी होती है, एच वन सबसे बड़ी होती है, H two, H three, H four, H five थोड़ा छोटे छोटे होता जाता है। तो एच वन सिर्फ आपकी एक ही होनी चाहिए यूजुअली। देन एच टू पर हम लोग आ जाते हैं, write a heading, how to create a blog.
ठीक है, फिर नेक्स्ट एंटर पे हम लोग क्लिक कर देंगे। अब हम लोग देखेंगे कि वीडियो को एम्बेड कैसे करना है। वीडियो को एम्बेड करना बहुत ईजी रहता है। यहाँ पर आपको वीडियो पे जाना है, इसका जो भी यूआरएल है इसको हम लोग कॉपी कर लेंगे, वापस हम लोग पोस्ट पे जाएंगे एंड then यहाँ पर आपको सिंपली पेस्ट कर देना है एंड then वो ऑटो एम्बेड कर देता है। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो रहती है वो रहता है बटन। बटन के लिए बटन पे क्लिक कर देता हूँ मैं, add text, get this course, ठीक है, इसको हम लोग यहाँ पे सेंटर कर सकते हैं। अगेन यहाँ पर जो भी आपको अलाइनमेंट के ऑप्शन है वो ऊपर देखने को मिल जाएंगे। तो विड्थ का ये ऑप्शन था, ये सेंटर का लाइन हो गया है एंड बाकी जो भी स्टाइलिंग के ऑप्शन है वो आपको राइट हैंड साइड पे भी देखने को मिल जाएंगे। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर अपनी पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं, टेक्स्ट डाल सकते हैं, इमेज डाल सकते हैं, वीडियोस डाल सकते हैं, लिस्ट डाल सकते हैं। तो ये हमारा ब्लॉग बन चुका है। अब मैं एक बार इसको यहाँ पे प्रीव्यू करूँगा। प्रीव्यू पे जाएंगे, प्रीव्यू इन न्यू टैब, देखने के लिए कैसा दिख रहा है, ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। ना इसको पब्लिश करने से पहले एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ रहती है, वो रहती है कैटेगरीज। ये जो दिख रहा है कैटेगरीज मतलब जैसी अगर आप लोग कुछ ई कॉमर्स पे जाके शॉप करते हो तो हर प्रोडक्ट के यहाँ पे कैटेगरी होती है। जैसे अगर आप लोग फैशन ले रहे हो, मेंस वेयर ले रहे हो, वुमेंस ले रहे हो, जो भी ले रहे हो वो सब कैटेगरीज में आता है। उसी तरीके से जो भी यहाँ पर आप लोग ब्लॉग्स बनाओगे वो सब कैटेगरीज में आने चाहिए। तो कैटेगरीज सेलेक्ट करने के लिए आपको जाना पड़ेगा पोस्ट पे। पोस्ट पे यहाँ पर हम लोग नीचे चले जाएंगे, that is on categories. Categories अभी यहाँ पे कोई भी कैटेगरी नहीं है क्योंकि मैं पहली पोस्ट बना रहा हूँ, इसलिए मैं क्लिक करूँगा ऐड न्यू कैटेगरी और हम लोग यहाँ पर इसको नाम दे देंगे ट्रैवल। तो ट्रैवल से रिलेटेड जितने भी आर्टिकल्स रहेंगे वो इस कैटेगरी में आएंगे। मैं यहाँ पे कर देता हूँ add new category. So refresh करने के बाद यहाँ पर मेरी कैटेगरी आ गई है। ट्रैवल को सिलेक्ट कर दूंगा, सेव ड्राफ्ट पे क्लिक करूँगा एंड then वापस प्रीव्यू करके देखते हैं। तो ये ट्रैवल लिखा आ गया, मेरी कैटेगरी यहाँ पर आ गई है। तो इसके बाद हम लोग यहाँ से टैग्स भी डाल सकते हैं। टैग्स मीन्स कि कैटेगरीज जैसा ही हो गया ये, लेकिन कैटेगरी जितना बड़ा नहीं रहता है। टैग्स हम लोग मल्टीपल डाल सकते हैं, कैटेगरी सिर्फ आपकी एक ही रहेगी, टैग्स आपके मल्टीपल हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये इसमें सोलो ट्रैवल आ जाएगा एक टैग, ठीक है। फिर अगर इसमें मैं प्रोडक्टिविटी के बारे में कुछ बता रहा हूँ तो यहाँ पे प्रोडक्टिविटी भी डाल दूंगा, या फिर अगर मैं affordable ट्रैवल बता रहा हूँ तो मैं बजट कीवर्ड डाल दूंगा या affordable डाल दूंगा। तो जो भी मेन थीम रहेगी आपके आर्टिकल की वो सारे कीवर्ड्स आप लोग यहाँ टैग्स में डाल सकते हो। देन उसके बाद रहेगा एक फीचर इमेज। फीचर में इमेज मीन्स कि जो ब्लॉग की मेन इमेज रहेगी, जो आपको मेन हेडिंग पेज हेडर पे दिखेगी। फॉर एग्जांपल ये हमारा ब्लॉग है, तो जो यहाँ पर आपको दिखेगी ना, ये जो इसके ऊपर दिखेगी वो रहेगी फीचर इमेज। तो यहाँ से अभी मैं फीचर इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ, select this, okay, set feature image. ये हमारी फीचर इमेज यहाँ पर आ गई है। मैं इसको एक बार प्रीव्यू कर लेता हूँ वापस से। इस तरीके से हमें हमारा आर्टिकल दिख रहा है, फीचर इमेज यहाँ ऊपर दिख रही है।
अब हम लोग करते हैं आर्टिकल को पब्लिश। पब्लिश मीन्स अब ये ऑनलाइन हो जाएगा, पूरी दुनिया इसको देख सकती है। अब मैं यहाँ पे कर देता हूँ पब्लिश पे क्लिक, पब्लिश, ओके, ये हो गया पब्लिश। अब हमारी website पे जाएंगे, ये रही मेरी मेन website और ये रहा मेरा आर्टिकल, ये रहा उसकी फीचर इमेज, नीचे उसका टाइटल, डिस्क्रिप्शन। क्लिक करेंगे तो हमारा आर्टिकल खुल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे एक ये जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है इसके यूआरएल की। ये जो यूआरएल है ये स्टैंडर्ड यूआरएल नहीं है, ये कोई नहीं यूज़ करता है, इसको परमा लिंक्स कहते हैं। तो परमा लिंक्स हमें यहाँ पे चेंज करने हैं, वो कैसे करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम लोग जाएंगे WordPress पे, सेटिंग्स पे चले जाना है, यहाँ पर आपको परमा लिंक्स पे जाना है। उसके बाद अभी क्या ये प्लेन है, मतलब ये पोस्ट का यहाँ पे नंबर बता रहा है, ये नहीं करना है हमें, हमें चाहिए पोस्ट का नाम, पोस्ट का नाम वहाँ पर आना चाहिए। सेव चेंजेस, ठीक है, लेट्स गो बैक। तो अब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो अब यहाँ पर आ गया पोस्ट का ये नाम। ना इसको भी एडिट किया जा सकता है, उसके लिए आपको थोड़ी बहुत एसईओ सीखनी पड़ेगी। रैंक मैथ करके एक प्लगइन आता है एसईओ, वो आपको देखना पड़ेगा। अभी के लिए फ़िलहाल मैं उतना नहीं जा रहा हूँ, बेसिक्स को ही टच करना है आज के इस वीडियो में। beginners के लिए है ये वीडियो, जिनको कुछ नहीं आता WordPress के बारे में, पहली बार यूज़ कर रहे हैं, बेसिक्स क्लियर करने के लिए है ये वाला वीडियो। अब हम लोग जाएंगे, पोस्ट हमारा हो गया, कैटेगरीज हो गया, टैग्स हो गया, उसके बाद मीडिया में जो भी आपको अगर इमेजेस वगैरह डालनी है तो वो मीडिया में चली जाएगी। Then we have pages, let's go on pages, all pages. Pages भी बन सकते हैं, ब्लॉग पोस्ट अलग होती है, पेजेस अलग होते हैं। Blog post mean series of articles, page सिर्फ एक ही हो सकता है एक थीम को लेकर के, जैसे कॉन्टैक्ट अस हो गया, कॉन्टैक्ट अस पेज हो जाएगा, प्राइवेसी पॉलिसी हो गई, ये सब पेजेस में आ जाते हैं। पेजेस पे ऐड न्यू पे क्लिक करते हैं, ठीक है, कॉन्टैक्ट अस, और यहाँ पर हम लोग बहुत सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जैसे पैराग्राफ, हेडिंग, लिस्ट वगैरह, मैप्स वगैरह भी ऑप्शन होगा। मैप्स अगर आपको एम्बेड करने हैं तो वो सारी चीज़ें भी कर सकती है। अभी फ़िलहाल यहाँ पर मैं सिंपल ही डाल देता हूँ, for you can email me at hello at the rate Kripesh Advani dot com for any queries. Simple सा है, कुछ नहीं है। पब्लिश कर देते हैं, पब्लिश, ठीक है। और व्यू पेज पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये रहा मेरा कॉन्टैक्ट है, सिंपल सा पेज है, ईमेल कर दो यहाँ पर, दैट्स इट. अब मैं यहाँ पे बैक चला जाता हूँ और जैसे यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, ये हमारा होम पेज है। यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट अस नहीं दिखेगा, कॉन्टैक्ट अस क्योंकि पेज है, ब्लॉग पोस्ट नहीं है, दोनों में डिफरेंस होता है। अब आते हैं हम लोग मेन्यू के ऊपर। मेन्यू जो आपको यहाँ ऊपर दिखेगा, दिस इज़ हेडर और मेन्यू भी कह सकते हैं। तो उसके लिए हम लोग जाएंगे यहाँ अपीयरेंस में, अपीयरेंस में मेन्यूज़ के ऊपर। मेन्यू में अभी यहाँ पर कोई मेन्यू क्रिएटेड नहीं है, तो ये जो बाय डिफ़ॉल्ट आ रहा है WordPress का वही दिख रहा है, लेकिन हमें यहाँ पर इसको करना है कस्टमाइज। तो हम लोग यहाँ पे एक मेन्यू का नाम डाल देंगे, हेडर मेन्यू में डाल देता हूँ। मेन्यू की सेटिंग्स आपको डालनी है, कहाँ पे दिखेगा ये, तो प्राइमरी मेन्यू रहेगा क्योंकि ये मेन दिखेगा, इसलिए यहाँ पे प्राइमरी हम लोग सिलेक्ट कर देंगे। क्रिएट मेन्यू पे क्लिक करते हैं, ठीक है, ये यहाँ पर मेरा हो गया है। अब मुझे यहाँ ऊपर मेन्यू पे क्या क्या चीज़ें दिखानी है, तो मैं डालूंगा कि मुझे कॉन्टैक्ट अस दिखाना है, add to menu, contact us आ गया।
और कैटेगरीज भी मैं यहाँ पे दिखा सकता हूँ, मैं यहाँ पे ट्रैवल कर देता हूँ कि ट्रैवल कैटेगरीज दिखानी है मुझे, और हम लोग कर देते हैं यहाँ पे सेव मेन्यू। ठीक है, अब हम लोग जाएंगे यहाँ पे रिफ़्रेश करेंगे तो ट्रैवल आ गया और कॉन्टैक्ट अस आ गया। अब ट्रैवल के नीचे भी यहाँ पर अगर आपको लिस्ट चाहिए तो वो भी डाल सकते हो। फॉर एग्जांपल जो मैंने अभी रिसेंटली ब्लॉग पोस्ट बनाई है, post how to plan a solo travel, मैं यहाँ पे ऐड टू मेन्यू कर दूंगा। ये यहाँ नीचे आएगा, लेकिन अगर मुझे ट्रैवल के नीचे डालना है तो मैं ऐसा कर दूंगा इसको। ठीक है, और क्योंकि इसका जो टाइटल है वो बहुत बड़ा है, मैं ये सब हटा के सिर्फ एक छोटा सा लेबल डाल दूंगा, छोटा सा टाइटल डाल दूंगा, सेव मेन्यू। अब जाएंगे वापस, रिफ़्रेश करेंगे और देन यहाँ पर ये हमारा मेन्यू आ गया, छोटा सिंपल क्विकली। तो अभी तक हमने क्या क्या चीज़ें सीख ली, WordPress सीख लिया, इंस्टॉल करना सीख लिया, पोस्ट ऐड करना सीख लिया, मेन्यू सीख लिया, परमालिंक्स देख लिया, WordPress ब्लॉग पोस्ट को एडिट करना सीख लिया। ये सारी चीज़ें हमने बेसिक्स यहाँ पे कवर कर दिए हैं। अगली जो इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है वो रहती है कस्टमाइजेशन। कस्टमाइजेशन मतलब ये जो आपको ऊपर दिख रहा है दैट इज़ कस्टमाइजेशन. अब ये हर थीम का कस्टमाइजेशन अलग रहता है, केडेंस का अलग है, बाकी सबका अलग है। मैंने अगर स्टार्टिंग में अगर आपने ध्यान दिया होगा, मैंने बताया था कि थीम से आप लोग यहाँ पर कलर्स, हेडर्स, फुटर्स, ये सारी चीज़ें सेट कर सकते हो। वो काम यहाँ पे थीम का रहता है। तो जैसे आप कस्टमाइज पे क्लिक करोगे तो ये सारे आपको ऑप्शंस दिखेंगे। अब ये इसी इसी ऑर्डर में दिखेंगे कि नहीं दिखेंगे वो डिपेंड करता है कि आपने कौन सी थीम ली है। हर थीम का यहाँ पे ऑर्डर अलग अलग रहता है, लेकिन जो बेसिक पर्पज़ रहता है वो सेम ही रहता है। तो जैसे ये रहा मेरा हेडर, हेडर अगर मुझे कस्टमाइज़ करना है तो मैं हेडर पे जाऊंगा और जो भी यहाँ पे चीज़ें हैं उसको यहाँ पर मैं कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। जो लोगोज़ हो गया, लोगो अगर मुझे चेंज करना है और यहाँ पर मान लो मुझे अगर बटन देना है तो ये जो बटन है मैं बटन को यहाँ पे ड्रैग कर दूँगा, लेट्स क्लिक हियर. ठीक है, उसको मैं और यहाँ पे कर देता हूँ और इस बटन को मैं डिफ़ॉल्ट यहाँ पे लेबल इसका सेट कर देते हैं हम लोग साइन अप। ठीक है, तो ये हो गया। तो इस तरीके से यहाँ पर कस्टमाइज़ हो सकता है। कस्टमाइजेशन में मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, अगेन बेसिक्स ही समझाने हैं। तो हेडर यहाँ से कस्टमाइज़ हो सकता है, कलर्स और फॉन्ट्स हो सकते हैं। सिर्फ आपको कलर्स पे जाना है, जो भी आपको बैकग्राउंड वगैरह रखना है वो सब यहाँ से सेट कर सकते हो। एंड और यहाँ पर हमारा रहता है फिर फुटर। फुटर पे हम लोग चले जाते हैं। फुटर मीन्स ये जो नीचा नीचे वाला एरिया है यहाँ पर आपको क्या दिखाना है, तो फुटर नेविगेशन एक आ, मैं डाल सकता हूँ। मैं यहाँ पर विजिट्स डाल सकता हूँ। विजिट्स पे अभी मैं आऊँगा कि वो क्या होता है। Let's add and let's add some social buttons. Social को मैं यहाँ पे डाल देता हूँ कॉपीराइट के ऊपर। ठीक है, तो ये मेरे सोशल बटन्स आ गए हैं। इसको मुझे करना है सेंटर अलाइन। तो यहाँ पर इसकी जो भी सेटिंग्स है वो आपको लेफ़्ट हैंड साइड पे दिख जाएगी, सेंटर। ठीक है, बाकी जो भी एडिट वगैरह करना है वो सारे यहाँ पर आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे। जैसे आप लोग इस पर सेलेक्ट करोगे, एडिट करोगे तो वो सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिख जाएंगे। अगेन ये थीम स्पेसिफिक है तो डिपेंड करेगा कि आप कौन सी थीम यूज़ कर रहे हो। तो हमने यहाँ पर अपना हेडर देख लिया, फुटर देख लिया, और एक और चीज़ कस्टमाइजेशन में रहती है वो रहता है लेआउट, कि मुझे कैसा लेआउट चाहिए। For example let's open this blog post. ये ब्लॉग है, अभी जो इसका लेआउट है वो वाइड लेआउट है। वाइड लेआउट मतलब यहाँ पे साइड में कोई भी साइड बार नहीं है। तो अगर मुझे इसका यहाँ पे लेआउट चेंज करना है तो मैं यहाँ पे चले जाऊँगा इसके पेजेस लेआउट के ऊपर, सिंगल पोस्ट लेआउट, क्योंकि ये सिंगल पोस्ट है। तो अभी यहाँ पर ये इसका लेआउट आ चुका है। यहाँ पर मुझे क्या-क्या चीज़ें चाहिए वो मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल जो टाइटल है वो कैसा होना चाहिए, एंड लेआउट फ़िलहाल ऐसा है। मैं इसको चाहूँ तो फुल विड्थ कर सकता हूँ या फिर राइट साइड बार कर देता हूँ मैं। ये एक डिफ़ॉल्ट लेआउट इसका आ चुका है, ठीक है। और कंटेंट स्टाइल कैसा चाहिए, unboxed, let's try this one. तो देखिए अनबॉक्स्ड आ चुका है। एंड यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड से नीचे मैं इसको प्रीव्यू कर सकता हूँ कि मोबाइल में कैसा दिखेगा, ठीक है। और फीचर्ड इमेज कैसे दिखानी है मुझे, अबव दिखानी है, बिहाइंड दिखानी है, और वाइड रखना है कि I can stretch it. For example ये जो मेरी फीचर इमेज है ये इसके लिए कुछ बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं दिख रही है, तो मैं यहाँ पर इसको इनहेरिट कर दूंगा। इनहेरिट करने के बाद ये ज़्यादा अच्छी दिख रही है। तो कस्टमाइजेशन के यहाँ पर आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। कस्टमाइजेशन से again you have to play with it कि देखने के लिए कि किस क्या क्या आपको ऑप्शंस दिख रहे हैं। फिलहाल के लिए यहाँ पर मैंने एक साइड बार डाल दिया है, अपनी फीचर इमेज को थोड़ा सा सेट कर दिया है, और मुझे ये जो कनेक्टिविटी है ये ज़्यादा अच्छी नहीं लग रही है तो मैं इसको यहाँ से बॉक्स कर दूँगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब मैं यहाँ पे करता हूँ पब्लिश। अब हम लोग वापस जाते हैं हमारे ब्लॉग के ऊपर, रिफ्रेश करता हूँ मैं तो ये हेडर आ चुका है हमारा, बटन भी ऐड कर दिया हमने, फुटर आ चुका है, और इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो ये हमारा ब्लॉग पोस्ट रहा है। अब यहाँ राइट हैंड कॉलम में जो है ये सब होते हैं विजिट्स। विजिट्स को कैसे ऐड करना है, कस्टमाइज़ करना है, अब हम लोग वो देखेंगे। तो मैं चले जाता हूँ वापस से हमारे डैशबोर्ड के ऊपर। डैशबोर्ड पे आ जाएंगे नीचे अपीयरेंस पे विजिट्स, ठीक है। ये रहा हमारा विजिट। तो विजिट में अभी यहाँ पर आपको दिख रहा है एक साइड बार का विजिट है, साइड बार टू है। हमारा जो मेन विजिट है वो है फिलहाल यहाँ पे साइड बार वन। विजिट्स में यहाँ पर जैसे मैं प्लस पे क्लिक करूँगा सारे ब्लॉक के आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे, प्लस कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस भी मिल जाएंगे अगर नीचे जाएंगे तो ये विजिट्स वाले। विजिट्स पे अब आपको क्या दिखाना है, फॉर एग्जांपल मुझे दिखाना है यहाँ पे सोशल आइकन्स, मैं सोशल आइकन्स पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। अब जैसे हमने ब्लॉग के टाइम पे हमने सीखा था कि जो भी आपको ऑप्शंस देखने को मिलते हैं वो राइट हैंड साइड पे मिल जाते हैं, तो यहाँ पर भी सेम है। प्लस पे क्लिक करूँगा मैं, मुझे चाहिए फेसबुक का आइकन, फेसबुक आ गया। मुझे चाहिए इंस्टाग्राम का आइकन, इंस्टाग्राम आ गया, ठीक है। तो ये मेरे आइकन्स आ गए हैं। जस्टिफिकेशन मैं चाहता हूँ सेंटर पे आ जाइए, और ये जो मेरा आइटम है मैं इसको यहाँ पे ऊपर मूव करना चाहता हूँ, तो मैं इसको सिलेक्ट करूँगा एंड then ऊपर ऊपर, ठीक, इस तरीके से ये मेरा साइड बार आ गया है। इसमें अगर लिंक ऐड करना हो तो इसमें मैं क्लिक कर देता हूँ यहाँ पर, और यहाँ पर मैं लिंक ऐड कर देता हूँ इंस्टाग्राम डॉट कॉम स्लैश Kripesh. वापस आता हूँ मैं हमारे पेज के ऊपर, ये रहा मेरा पेज। मैं यहाँ पर इसको रिफ़्रेश के लिए एक बार रिफ़्रेश कर देते हैं, तो ये रहा मेरा पेज। यहाँ पर आपको सोशल आइकन सब दिखने स्टार्ट हो गए हैं। तो हमने यहाँ पे कस्टमाइजेशन देख लिया, मेन्यू देख लिया, header, footer, and we have seen widgets as well. Now next is users. Users के लिए हम लोग जाएंगे अपीयरेंस पे के नीचे यूज़र्स, ऑल यूज़र्स। यहाँ पे जो भी आपके यूज़र्स हैं, जो भी आपके मेन यूज़र्स हैं, जैसे मैं हूँ, मैं इसको यहाँ पे लॉगिन कर सकता हूँ। अगर मुझे और लोग ऐड करने हैं तो वो मैं यहाँ से कर सकता हूँ, और अगर मुझे मेरी डिटेल्स चेंज करनी है तो वो यहाँ से हो सकता है। एडिट पे चले आऊँगा मैं, एंड then आपका ईमेल डाल सकते हो, आपका कुछ इन्फो रहेगा, आपकी प्रोफाइल पिक्चर, और अगर आपको कुछ न्यू पासवर्ड सेट करना है वो यहाँ से हो सकता है easily. Then we are having settings. Settings में फ़िलहाल मैं जाता हूँ जनरल्स के ऊपर, इसको हम लोग लीव कर देते हैं। Let's go to settings. यहाँ पर आप लोग अपने टाइटल डाल सकते हो, टैगलाइन डाल सकते हो, बेसिक सेटिंग्स कर सकते हो, और नीचे डेट फॉर्मेट, टाइम फॉर्मेट, ज़्यादा यहाँ पे चेंजेस करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। परमा लिंक्स हमने ऑलरेडी चेंज कर दिए हैं। राइटिंग में चले जाते हैं, राइटिंग में अगेन कुछ ज़्यादा मेजर चेंजेस की रिक्वायरमेंट नहीं है। देन रीडिंग, रीडिंग में जैसा हमारा होम पेज है, हम लोग यहाँ पर हमारे होम पेज को सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये मैं गया हमारी website के ऊपर, ये हमारा जो होम पेज है, this is our home page, जहाँ पे सारी ब्लॉग पोस्ट आ रही है, ये पूरी यहाँ पे ब्लॉग पोस्ट आ रही है। अब मैं चाहता हूँ मेरा होम पेज यहाँ पे चेंज हो जाए, मुझे ब्लॉग पोस्ट नहीं दिखानी, मुझे एक स्पेसिफिक होम पेज पे एक कॉल टू एक्शन वगैरह कुछ भी दिखाना है, तो वो चीज़ें यहाँ से हो सकती है। उसके लिए मैं यहाँ पे एक स्टैटिक पेज सेलेक्ट कर दूंगा। होम पेज मेरा कौन सा रहेगा, फॉर एग्जांपल अभी मेरे पास सिर्फ दो ही पेज है, अभी के लिए मैं एग्जांपल के लिए कॉन्टैक्ट अस सेलेक्ट कर लेता हूँ। देन पोस्ट पेजेस के लिए हम लोग अभी यहाँ पर हमें एक सेपरेट पेज सैम्पल पेज में कर देता हूँ, ठीक है। सैम्पल पेज यहाँ पे मेरा पोस्ट पेजेस हो जाएगा, जहाँ पे सारी पोस्ट आएंगी। तो सेव चेंजेस पे मैं क्लिक करता हूँ एंड लेट्स गो बैक। तो होम पेज अब मेरा कुछ ऐसा दिख रहा है, जैसे मैं हमारे होम पेज पे जाता हूँ वो ये वाला पेज दिखा रहा है। यहाँ से ब्लॉग पोस्ट चली गई है। ब्लॉग पोस्ट कहाँ गई है, वो गई है सैम्पल पेजेस के ऊपर। अब अगर मैं यहाँ पे मेन्यू पे सैम्पल पेजेस डालूंगा तो वो मुझे सारी ब्लॉग पोस्ट दिखा देगा। तो मैं क्विकली वो ऐड करके बता देता हूँ आपको, थोड़ा रिफ्रेश भी हो जाएगा। हम लोग जाएंगे अपीयरेंस पे, मेन्यू पे, मेन्यू यहाँ से सिलेक्ट करके रखा हेडर मेन्यू, जो सैम्पल पेजेस है ये मेरा पोस्ट पेजेस है, तो यहाँ पे मैं सैम्पल पेजेस को ऐड कर दूंगा और यहाँ पे मैं इसको रीनेम कर दूंगा ब्लॉग पे, ब्लॉग्स, यहाँ पे ब्लॉग लिख देंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे सेव मेन्यू करता हूँ, मेन्यू सेव हो गया। Then let's go back to our website, refresh करता हूँ मैं। ये जो ब्लॉग दिख रहा है, जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा ब्लॉग पोस्ट आ जाएगी मेरी। ये रहा मेरा ब्लॉग पेज। होम पेज पे जाऊँगा तो ये आ जाएगा। तो अगर आपको होम पेज करना, चेंज करना है तो that you can do from settings and reading. फिलहाल के मैं वापस लेटेस्ट पोस्ट पे क्लिक कर देता हूँ, सेव चेंजेस। अब WordPress जब भी आप लोग यूज़ करोगे एक इंपॉर्टेंट टर्म रहेगा, वो रहेगा पेज बिल्डर्स। पेज बिल्डर्स क्या करते हैं? पेज बिल्डर्स आपकी WordPress की जो पेजेस रहते हैं उसको डिज़ाइन करने में हेल्प करते हैं। थीम के साथ इसे कंफ्यूज मत करना। थीम का काम होता है WordPress को स्टाइल करना। पेज पेज बिल्डर्स का काम होता है जो स्पेसिफिक जो पेजेस हैं उसको बिल्ड करना, उसमें एलिमेंट्स ऐड करना, उसको अच्छा दिखाना। उसके लिए यहाँ पे पेज बिल्डर्स का यूज़ कर सकते हो। It is not compulsory but you can use it. जैसे कि एलिमेंटोर हो गया, ब्रिजी बिल्डर हो गया, डिवी हो गया, ये सब पेज बिल्डर्स के एग्जाम्पल होते हैं। WordPress का जो खुद का है वो है ग्यूटनबर्ग, जो आपको यहाँ पे मिलता है। आज के टाइम पे वो काफ़ी पॉपुलर है। अगर आप लोग स्टार्ट कर रहे हो तो I will highly recommend कि आप लोग ग्यूटनबर्ग से ही करो। You don't need extra headache की पेज बिल्डर्स भी समझो, उसको भी अपडेट करो, उसके लिए भी पे करो, तो उसके लिए आपको एक्स्ट्रा हेडेक नहीं चाहिए। तो क्या है ग्यूटनबर्ग वो मैं आपको बता देता हूँ वापस से, वो हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। वैसे ये मेरी नई पोस्ट है ऐड न्यू। तो ये जो एडिटर है ये ग्यूटनबर्ग एडिटर है। यहाँ पे मैं प्लस क्लिक करूँगा, ये जो भी सारे एलिमेंट्स आ रहे हैं ग्यूटनबर्ग के आ रहे हैं। अब आप लोग कहोगे यार इसमें तो बहुत ज़्यादा डिज़ाइन एलिमेंट्स है नहीं, क्या बेसिक सी website बना दी है आपने, ये कोई website है, ये कैसी दिख रही है, ऐसी website मुझे चाहिए ही नहीं। तो उसके लिए यहाँ पर हम लोग अब यूज़ करेंगे थीम्स का, टेम्पलेट्स का। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पर अब यूज़ करेंगे स्टार्टर टेम्पलेट्स का। ये मैंने अभी तक इसलिए नहीं बताया था क्योंकि I want कि आप लोग यहाँ पर पहले बेसिक्स समझ जाओ, बेसिक्स क्या होते हैं WordPress के, तब आप लोग टेम्पलेट्स पे जंप करो ताकि आप लोग उसको ईजिली वहाँ पर एडिट कर पाओ। तो अब हम लोग यहाँ पे टेम्पलेट्स के लिए यूज़ करेंगे केडेंस की जो स्टार्टर टेम्पलेट्स आती है उसका। यहाँ पर मैं क्लिक कर दूंगा इंस्टॉल स्टार्टर टेम्पलेट्स। इससे क्या होगा ये अभी हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इंस्टॉल हो चुकी है। तो अब यहाँ पर इंपोर्ट करते हैं हम लोग कोई फ्री टेम्पलेट को। फ्री ओनली पे मैं चले जाता हूँ and then let's select some business template. तो डिजिटल सर्विसेज की ये मुझे अच्छी लग रही है, ये आपको पूरा दिख जाएगा कि एक फाइनल क्या आएगा आपके पास। यहाँ पे मैं फुल साइट पे क्लिक करता हूँ, डिलीट प्रीवियसली इम्पोर्टेड, ठीक है सारे पेजेस, और यहाँ पर हम लोग कर देते हैं स्किप स्टार्ट इम्पोर्टिंग। तो यहाँ पर मेरा इंपोर्ट कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग क्लिक करेंगे फिनिश व्यू your site के ऊपर and this is our website now. अब ये आपको बनी बनाई मिल गई है। ये मैंने स्टार्टिंग में इसलिए नहीं बताई क्योंकि फिर लोग ज़्यादा बेसिक समझते नहीं, ज़्यादा इसी पर ही पहुंच जाते, तो आपने बेसिक समझ लिए हैं। अब हम लोग अगर इसको एडिट करें तो हम लोग जाते हैं इस पर डैशबोर्ड पे। अब जब आप लोग इसको एडिट करोगे ना तो आपके लिए एडिट करना बहुत ईजी हो जाएगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं जाता हूँ पोस्ट के ऊपर, हमारी ये जितनी भी पोस्ट है ये सारी ब्लॉग पोस्ट है। ब्लॉग पोस्ट हमें कहाँ मिलेगी, यहाँ ऊपर।
ये हमने ब्लॉग पोस्ट यहाँ पे सेट करके रखी है। ये जो दो जो अभी हमने बनाई थी और ये बाकी जो ये यहाँ से है, पहले से ही है। इन्होंने यहाँ पे फीचर इमेज सेट नहीं करके रखी है, तो हम लोग यहाँ पे फीचर इमेज सेट कर देते हैं। अब अगर आप लोग यहाँ पे डायरेक्टली इंपोर्ट करते हो तो आपको पता ही नहीं होता अच्छा ये क्या खाली जगह है, ये क्या खाली जगह है, ये फीचर इमेज है। यहाँ पे अनकैटेगराइज क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे कैटेगरी सिलेक्टेड नहीं है। तो अब आपको ये बेसिक्स पता है, तो अब आप लोग यहाँ पे टेम्पलेट को एडिट कर सकते हो। आपको एडिट कैसे करना है, यहाँ पे सिंपली मैं जाऊँगा, इस पोस्ट को खोल दूंगा और यहाँ पर आपको ऊपर एडिट पोस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, एडिट पोस्ट पे चले जाएंगे। एंड then यहाँ से अगर आपको कुछ चेंज करना है, फॉर एग्जांपल मुझे ट्रैवल कैटेगरी में डालना है, मैं ट्रैवल में डाल दिया। फीचर इमेज डालनी है तो मैं फीचर इमेज पे चले जाऊँगा, रिमूव सेट, तो ये वाली जो है मैं इस पे अपनी पुरानी वाली डाल देता हूँ, अपडेट कर देते हैं। वापस चले आते हैं हम लोग हमारे ब्लॉग पे, पोस्ट ब्लॉग कहाँ गया हमारा, विजिट साइट, ये रहा ब्लॉग और ये फीचर इमेज यहाँ पे सेट हो गई। उसी तरीके से जो हमारा होम पेज है वो ये रहा। इसको अगर एडिट करना है तो एडिट पेज यहाँ आपको ऊपर ऑप्शन मिल जाएगा, एडिट पेज पे क्लिक कर देंगे। और क्योंकि अब आपको पता है कि ब्लॉक एडिटर को कैसे यूज़ करना है, तो अब आप लोग यहाँ पर इसको एडिट भी कर सकते हो ईजीली। जैसे ये पूरा है बेस्ड ब्लॉक एडिटर के ऊपर, ठीक है। तो अब जैसे ये यहाँ पर इन्होंने एच टू एडिंग का यूज़ किया है, देन यहाँ पे पैराग्राफ का यूज़ किया है। तो if you want to add something, मैं यहाँ पे नीचे क्लिक कर दूंगा, मैं यहाँ पे प्लस पे क्लिक कर दूंगा और जो भी मुझे ऐड करना है वो यहाँ से मैं ऐड कर सकता हूँ। और इस थीम ने यहाँ पर कुछ प्लगइन्स भी ऑटोमेटिकली इंस्टॉल कर दिए हैं। जैसे हम लोग देखते हैं, इंस्टॉल प्लगइन्स पे जाऊँगा तो केडेंस ब्लॉक मिल जाएगा, स्टार्टर टेम्पलेट्स, आपको ये दो एक्स्ट्रा यहाँ पे प्लगइन्स देखने को मिल रहे हैं। केडेंस ब्लॉक क्या है? केडेंस ब्लॉक ब्लॉक का एक प्लगइन है जो ब्लॉक्स को ऐड करते हैं। जैसे मैंने कहा कहा था स्टार्टिंग में, प्लगइन्स आपकी फंक्शनैलिटी को यहाँ पे बढ़ा देते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे पोस्ट पे जाता हूँ, ऐड न्यू हेलो वर्ल्ड पे ही चले जाते हैं, ये जो हमारी पुरानी पोस्ट थी सबसे पहली, ये जो हमारी बाय डिफॉल्ट पोस्ट थी, यहाँ पर मैं ऐड पे क्लिक करता हूँ। तो ये जो केडेंस ब्लॉक्स यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, these are the new blocks जो आए हैं उस प्लगइन की वजह से। तो प्लगइन्स ने यहाँ पे इसकी फंक्शनैलिटी को बढ़ा दिया है। अब यहाँ पे क्या क्या हो सकती है, ये जितनी भी फंक्शनैलिटी है ये सब यहाँ पर हो सकती है। आप लोग चाहो तो फॉर्म से फॉर्म बना सकते हो। कॉन्टैक्ट अस का फॉर्म आ गया मेरा, तो मैं कॉन्टैक्ट अस के पेज पे ये वाला फॉर्म डाल सकता हूँ और जो भी यहाँ पर इसकी सेटिंग्स रहेगी वो यहाँ पर हम लोग राइट हैंड साइड से चेंज कर सकते हैं। तो पहले बेसिक समझो, फिर टेम्पलेट पे जा करके उसको एडिट करो। सो आई होप यहाँ पर आपको बेसिक समझ में आ गए होंगे। डाउट्स हो तो आप लोग नीचे कमेंट में पूछ सकते हो। एडवांस अगर आपको और सीखना है तो आप लोग मेरा कोर्स जाके देख सकते हो, जहाँ पे मैंने थोड़ा एडवांस मतलब उसमें सिक्योरिटी, स्पीड, एसईओ सारी चीज़ें मैंने वहाँ पे कवर करने की कोशिश करी है। यहाँ पे बेसिक्स में ही है, काफ़ी लंबा वीडियो हमारा हो चुका है, तो यहाँ पर मैं और ज़्यादा डीप डाइव नहीं करूँगा, नहीं तो कन्फ्यूज़ हो जाओगे। अभी मैंने आपको इतना चीज़ें समझा दी है कि अब आप लोग यहाँ पर कोई भी अगर टेम्पलेट को इंपोर्ट करो तो आपको पता रहेगा कि उसको एडिट कैसे करना है, उसको अपनी फंक्शनैलिटी के हिसाब से यूज़ कैसे करना है। ज़्यादा परेशान नहीं होगे, नहीं तो क्या होता है लोग बिना बेसिक समझे डायरेक्टली जंप ऑन कर जाते हैं थीम्स या टेम्पलेट्स पे, फिर बाद में परेशान होते रहते हैं कि अब मैं इसको एडिट कैसे करूँ। अब आपके बेसिक्स क्लियर हो गए तो अब आप लोग जंप ऑन करो थीम्स टेम्पलेट पे, अब उसको एडिट करो, you are good to go. So that's all for this one. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको थम्स अप कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं for more interesting videos, and I will see you guys in the next one. Good bye.